अल्व दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्व चनल में तो दोस्तों आज की वीडियो हमारी होने वाली है MP3 कार्ट पर जो जिसको मैं किट में इंस्टाल करके दिखाने वाला हूं और इसके पूरी डिटेल आपको बताने वाला हूं और इसके कनेक्शन कैसे होते हैं व के आद पास आता है तो मैं इस्टाल करने वाला हूं जो पास पड़ा हुआ है इंप्रिफायर चताली चाहळी उसकी उसकी गट है वह में 인्टाल करने वाला हूं तो दोस्तों इधर आप देख रहे हो इधर जो पॉइंट है तो उपर सभी कुछ let दिखा हुआ है अगर आपको इसको इसकी information चाहिए तो मैंने इसकी पहले वीडियो डाली हुई है तो देख सकते हैं इसकी तो दोस्तों अभी मेरे पास दो वायर हैं एक black और एक blue तो दोस्तों अभी मैं जो हमारे पांच वोल्ट के जो connection होने वाले हैं वो मैं करने वाला हूँ तो दोस्तों यह blue कलर की मैं पांच वोल्ट की रखने वाला हूँ color code और black का मारा ground का होगा तो अभी मैं इसको salt करने वाला हूँ तो दोस्तों इसके supply के connection हो चुके हैं देख सकते हूँ तो यह black color की मारी ground की थी और blue color की मारी पांच बोल्ट की थी तो दोस्तों अभी दूसरी और देख रहे हो तो तो दोस्तों अभी आप देख सकते हूँ मेरे पास जे जक है जो मेरे पास था तो मैं इसको लगा दूंगा आपको देख ले होगा इसको कैसे लगा ना होगा अपको वैसे पता चली जाएगा अब बात करते हैं इसके connection की तो दोस्तों अभी आप जो ब्लैक कलर की देख रहे हो जे अंतीने की है और जे ग्राउंड की है देख सकते हो और जे मेरे दोनों राइट और लेफ्ट चैनल की है तो अभी मैं इसको connection करके दिखाने वाला हूं किट में कैसे होंगे तो आप नीचे देख सकते होंगे इसके नीचे जो भी राइट आपको पता चल जाएगा तो अभी मैं कार्ड को इसमें इस्टाल कर दूंगा इस्टाल इसलिए कर रहा हूं क्यूंकि जो हमारा कार्ड था उसको मैं amplifier board में लगा नहीं सकता था क्यूंकि उसमें जगह कम थी तो इसको मैं अलग से लगा रहा हूं कि अगर कर दो दूंगा तो अब ही मेरा जो कार्ड है वह इसमें इस्टाल हो चुका है तो दोस्तों अभी मैं जो amplifier है उसको open कर रहा हूं तो जैसे ही आप open करोगे तो आपको सामने दिखाई देगा 88.05 जे जो हमारा काम आता है जे कर इसका काम होता है कि जे बारा वोल्ट को पांच वोल्ट में कनवर्ट करता है वोल्टेज राइगुलेटर है 78.05 जो पांच वोल्ट होते हैं वो हमारे कार्ड में supply में जाते हैं इसलिए जे इसका काम होता है ये बारा को convert करता है पांच में और फिर हम जो हमारी पांच की होती है supply उसको हम उठा कर हम कार्ड में दे देते हैं तो अभी इसकी मैं पिन आउट के बारे में आपको बताऊंगा तो अभी जो मेरी किट है ओपन हो चुकी है देख सकते हैं तो जिसके देख सकते हैं पॉइंट है जो हमारी जो पॉइंट मैंने अभी दिखाए आपको इधर हमारे पांच पॉल्ट निकलेंगे कि अब मेरी ग्रोंड की वायर है मैं इसको क्नेक्ट करने वाला हूं पहले तो अभी मैंने जो एम्प्लिफायर था उसको रोटेट कर लिया था तो अभी मैं जो मेरी ग्रोंड की वायर है मैं उसको लगा रहा हूं जो मेरी ग्राउंड की वायर लग चुकी है अब जो मेरी पांच वोल्ड की वायर है उसको मैं लगाने वाला हूं तो दोस्तो मेरी जो पांच वोल्ड की वैर है वो भी लग चुकी है अभी तो अभी मैं कार्ड को चेक करने वाला हूं कि उसमें सप्लाई जा रही है कि नहीं तो दोस्तों देख सकते हो मेरा कार्ड के वो चल रहा है उसमें सप्लाई जा रही है अब बारी है इसके जो हमारे ओडियो के connection है वो करने वा लॉना हूँ अभी किट में तो दोस्तो अभी मैं काड में ओडियो के connection करने वाला हूं तो ओडियो के connection कैसे होगे wao बता देता हूँ दोस्तो सामने जो आप लालंग की ताल देख रहे हैं जो वहा है है तो मैंने किट में पहले इसे ओक से चलाता था तो अभी मैं ओक से जो इसके राइट लेफ चैनल के जो किनेक्शन होगे वह मैं इससे लेने वाला हूं जैसे आप देख रहे हूं तो तो मैं इससे लेने वाला हूं तो दोस्तों अभी एक खास बात बताने वाला हूं जैसे आप हम ओक स्लेट में देखोंगे इसमें एक होगी पूरी जैसे हमारी तामबे कलर की होगी एक जैसे हम तामबे को शील लेते हैं तो जैसे नीचे बूर जो रंग निकलता है रोयसे memorized क्लर की होगी वह हमारी ग्रॉंड की होती है और एक अलग से होता है एक रैट कलर और एक मेहंदी कलर सा होता है जो वो दोनों होते हैं राइट लेफ चैनल के होते हैं तो ऐसे करके मैं अभी जो अभी जे देख रहे हुँ जे मेरी जो पीच वाली है जो जे मेरी ग्राउंट की है मैं इसके साथ इसको सॉल्ड कर दूंगा तो दोस्तों जी मेरी सॉल्ड हो चुकी है देख सकते हैं मेरी ग्रोंड की सॉल्ड हो चुकी है तो दोस्तों अभी मैं राइट के चैनल की करने वाला हूं जी मेरे राइट की चैनल की है इसे मैं अभी सॉल्ड कर रहा हूं जेब मेरी सोल्ड चुकी है दोस्तों अभी मैं खरने वाला हूं लैफ्ट चैनल की तो दोस्तों ये भी मेरी सोल्ड चुकी है दोस्तों अभी मैं इसको चक करने वाला हूं इसकी इसको अभी देखने वाला हूं इसकी ओडियो कैसी आती है ठीक ठाक है कैसे अच्छा चल रहा है तो अभी सभी कुछ देखने माला हूं तो देखते हैं तो काफी अशा मेरा जो कार्ड वर्क कर रहा था और वोइस भी अच्छी आरी थी तो दोस्तो वीडियो गो लाइक करताना अगर अच्छी लगे और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और चैनल को सब्सक्राइब कर देना